तो हेलो दोस्तों, आज के इस Video में हम आप सभी के लिए लेकर आए कि दोस्तों जिला ग्रामीण विभाग की तरफ से एक भर्ती निकल कर आ रही है दोस्तों, जो कि बहुत ही बड़ी भर्ती है दोस्तों। तो उसी से रिलेटेड हम आपको पूरी जानकारी देंगे। अगर आप इस Channel पर नए हैं तो Channel को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि इसी तरह की Video आपको हर रोज मिला करेंगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों कार्यालय जिला ग्रामीण विकास अभिकरण giridih की तरफ से ये वैकेंसी निकल कर आ रही है। संविदा आधारित नियुक्ति हेतु आवेदन की सूचना है दोस्तों। तो यहाँ पे जैसे ही हम लोग देखते हैं दोस्तों कि ग्रामीण विकास अभिकरण giridih के अधीन महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी मनरेगा के अंतर्गत संचालित योजनाओं के क्रियान्वयन हेतु संविदा के आधारित अस्थायी अस्थायी नियुक्ति हेतु मेधा पैनल सूची तैयार करने में आवश्यक योग्यता अर्हताधारी इच्छुक आवेदकों को विहित प्रपत्र में ऑनलाइन आवेदन करने की आमंत्रित करते हैं दोस्तों। इसमें जो है रिक्त पदों की बात करते हैं तो सबसे पहले बहुत अच्छी वैकेंसी आई हुई है दोस्तों। अगर आप जिला ग्रामीण विकास की बात करें तो सबसे अच्छा वैकेंसी यही है हमें लगता है। पहला जो है दोस्तों प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी के जो रिक्त पदों की संख्या है वो पाँच है। तो जनरल के लिए जो है दो पोस्ट है, वहीं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए एक और पिछड़ा वर्ग के लिए कोई सीट नहीं है दोस्तों। तो आप अगर इस पिछड़ा वर्ग से बिलोंग करते हैं तो आप जनरल वाले सीट के यहाँ भर सकते हैं। अनुसूचित जाति के लिए दोस्तों एक है और अनुसूचित जनजाति के लिए एक सीट बचा हुआ है। तो यहाँ पे जो दोस्तों तकनीकी सहायक यानी कि सहायक अभियंता के समकक्ष में जो सीट कुल रिक्त पदों की संख्या है दो है और सामान्य के लिए एक है और अनुसूचित जनजाति के लिए एक है। बाकी बात अगर आप इन तीनों से बिलोंग करते हैं तो आप जनरल में अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। तो तीसरा जो वैकेंसी है दोस्तों तकनीकी सहायक कनीय अभियंता के समकक्ष, इसमें जो है पोस्ट की संख्या पाँच है दोस्तों। सामान्य के लिए तीन, अनुसूचित अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए एक और अनुसूचित जनजाति के लिए एक है दोस्तों। तो कंप्यूटर सहायता की बात करते हैं तो यहाँ कंप्यूटर सहायक की बात करें तो दोस्तों एक सीट है इसमें और इस ये जो सीट है दोस्तों जनरल कैटेगरी में ही दे दिया गया है। और लेखा सहायक की बात करें तो तीन पोस्ट है दोस्तों इसमें और सामान्य के लिए दो और अनुसूचित अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए एक है दोस्तों। तो रोज ग्राम रोजगार सेवक की बात करते हैं तो थर्टी टू वैकेंसीज आई हुई है दोस्तों इसमें। और इसमें जो है सामान्य वर्ग यानी कि जनरल कैटेगरी के लिए जो है सोलह और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए चार और पिछड़ा वर्ग के लिए जो है चार और अनुसूचित जनजाति के लिए अनुसूचित जाति के लिए चार और अनुसूचित जनजाति के लिए चार है दोस्तों। उपयुक्त पदों की नियुक्ति हेतु सामान्य अत्यंत पिछड़ा वर्ग पिछड़ा वर्ग कोटि के लिए दो सौ रुपये, अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति और विकलांग कोटि के जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए सौ रुपये जो है बैंक ड्राफ्ट के थ्रू उप विकास आयुक्त giridih के नाम देय होगा। यानी कि आपको जो है इसमें जो है चालान सौ रुपये का देना होगा।
और नीचे चलते हैं, देखते हैं दोस्तों इसमें जो है giridih का ऑफिशियल वेबसाइट देख सकते हैं आप W triple W dot Giridih dot N I C, इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। तो इसका जो ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि जो है दोस्तों दस दस दो हज़ार उन्नीस यानी कि दस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस है। तो इसमें जो है आप अप्लाई अभी शुरू हो चुका है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं अगर आपको करना है तो दोस्तों। और इसमें जो है वेतनमान की बात करें तो प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी के लिए बीस हज़ार है, तकनीकी सहायक यानी कि सहायक अभियंता के समकक्ष जो है उन्नीस हज़ार सात सौ चौंतीस रुपया। और तीसरा जो है दोस्तों तकनीकी सहायक की बात करें तो अठारह हज़ार बीस रुपया है। और कंप्यूटर सहायक की बात करें तो दस हज़ार रुपया आपको दिया जाएगा दोस्तों अगर आप इस पोस्ट पर करते हैं तो। और लेखा सहायक की बात करें तो दस हज़ार पाँच सौ रुपया है। और ग्राम रोजगार सेवक की बात करें तो सात हज़ार पाँच सौ रुपया आपका वेतनमान होगा दोस्तों, यानी कि वेतन मिलेगा दोस्तों प्रति माह। दोस्तों अनिवार्य योग्यता की बात करें तो प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी के लिए जो है किसी भी सरकारी मान्यता प्राप्त किसी भी विषय से जो है स्नातक में 55 परसेंट मार्क्स होने चाहिए, या तो फिर आपका जो है ऑप्शन में और एक है कि अगर आप पीजी किए हैं तो आपको जो है दस परसेंट का छूट मिलेगा। और साथ में जो है आपका 45 परसेंट मार्क अगर है आपका ग्रेजुएशन में और अगर आप पीजी किए हुए हैं तो आपका इसमें अप्लाई कर सकते हैं इस पद के लिए, प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी के लिए। और अतिरिक्त योग्यता के रूप में आप देख सकते हैं दोस्तों, इसको अगर हम पूरी डिटेल्स में बताते हैं तो Video बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो नीचे चलते हैं और देखते हैं दोस्तों दूसरा जो पद है दोस्तों तकनीकी सहायक के लिए, यानी कि सहायक अभियंता के समकक्ष, इसमें जो है अनिवार्य योग्यता के रूप में जो है किसी भी सरकारी मान्यता प्राप्त संस्थान से बी या बीटेक जो है अनिवार्य योग्यता होगी। और अतिरिक्त योग्यता को जो है आप देख सकते हैं दोस्तों। तो इसका जो है लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, वहाँ से जाके इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। तकनीकी सहायक के लिए जो है दोस्तों यानी कि कन्या अभियंता के समकक्ष के लिए अनिवार्य योग्यता किसी भी सरकारी मान्यता प्राप्त संस्थान से सिविल संकाय में डिप्लोमा अनिवार्य योग्यता है। अगर आप डिप्लोमा किए हुए हैं तो दोस्तों आपको जो है इस पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ में जो है अतिरिक्त योग्यता के रूप में बोला गया है ये। तो नीचे चलते हैं और देखते हैं चौथा जो पद है दोस्तों लेखा सहायक पद के लिए अपेक्षित शैक्षणिक योग्यता की बात बात करें तो किसी भी सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान से जो है बीकॉम ऑनर्स या सामान्य बीकॉम, यानी कि अगर आप बीकॉम किए हुए हैं तो आपको जो है न्यूनतम 45 मार्क्स चाहिए, 45 परसेंट मार्क्स चाहिए। सामान्य बीकॉम उत्तीर्ण उन जिन उन्होंने जिन्हें 55 परसेंट मार्क्स चाहिए दोस्तों। और यहाँ पे दिया गया है परंतु जिन्होंने तत्पश्चात एमकॉम किया हुआ है, यानी कि दोस्तों अगर आप एमकॉम किए हुए हैं तो आवेदन दे सकेंगे, यानी कि दोस्तों अगर आप एमकॉम किए हुए हैं तो आपको पाँच परसेंट जो है यहाँ पे घटा दिया जाएगा, यानी कि आपको जो है फिफ्टी परसेंट मार्क्स से आप इसे जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो नीचे चलते हैं और देखते हैं दोस्तों कि इसमें अतिरिक्त योग्यता दिया गया है दोस्तों, तो आप देख सकते हैं दोस्तों इसको। दोस्तों पांचवा जो पद है कंप्यूटर सहायक के पद के लिए आप जो है किसी भी सरकारी मान्यता प्राप्त से बीएससी कंप्यूटर ऑनर्स में होना चाहिए, या तो फिर नॉर्मल यानी कि सामान्य बीएससी कंप्यूटर सामान्य या बीसीए या सामान्य स्नातक उत्तीर्ण के पश्चात पीजीडीसीए उत्तीर्ण है तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है नीचे दिया गया है कि दोस्तों अगर आप बीसीए या B C A B S C computer science के प्रतिशत प्राप्तांक में पाँच परसेंट घटाते हुए बीएससी कंप्यूटर ऑनर्स की कोटि के में अंकित किया जाएगा। वैसे सामान्य स्नातक जिन्होंने तत्पश्चात पीजीडीसीए किया हुआ है, अगर आप पीजीडीसीए किए हैं तो आपको जो है दस परसेंट मार्क्स जो है घटा के वहाँ पे जो है आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ग्राम रोजगार सेवक की बात करें तो यहाँ पे इसके लिए भी जो है अनिवार्य योग्यता के रूप में बोला गया है दोस्तों। सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान से जो है इंटरमीडिएट या मैट्रिक परीक्षा के पश्चात किसी भी ट्रेड में आईटीआई मैट्रिक परीक्षा के पश्चात जो है आईटीआई की स्थिति में आईटीआई के प्राप्तांक प्रतिशत को इंटरमीडिएट प्राप्तांक प्रतिशत के समतुल्य समझा जाएगा। अगर आप किसी भी सरकारी मान्यता प्राप्त से अगर मैट्रिक लिख चुके हैं और अगर आप आईटीआई किए हुए हैं तो आपका जो है आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो नीचे चलते हैं दोस्तों, अतिरिक्त योग्यता के रूप में यहाँ भी बोला गया है दो दोस्तों। तो नीचे चलते हैं दोस्तों, उम्र सीमा की बात करते हैं तो उम्र सीमा जो है आप इकतीस आठ दो हज़ार उन्नीस यानी कि इकतीस अगस्त 2019 से इसकी गणना किया जाएगा और न्यूनतम जो है 18 वर्ष मांगा गया है और अधिकतम जो है जनरल कैटेगरी वालों के लिए 35 वर्ष, अत्यंत पिछड़ा वर्ग और पिछड़ा वर्ग के लिए जो है दो साल का छूट दिया गया है यानी कि सैंतीस वर्ष हो जाएगा। महिला अनारक्षित पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए जो है अड़तीस वर्ष यानी कि तीन तीन साल का जो है छूट मिलेगा। अगर आप महिला जनरल ओबीसी वन, ओबीसी टू से हैं, बिलोंग करते हैं। और अगर अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति की बात करें तो पुरुष और महिला दोनों के लिए जो है चालीस वर्ष यहाँ पे दिया गया है, यानी कि दोस्तों आपको जो है सीधा सीधी तीन साल का छूट मिलता है। सभी पद जो है दोस्तों आप इसे सभी पद जो है आप giridih ज़िले के वाले ही लोग भर सकते हैं, यानी कि दोस्तों ये एक अच्छी खबर है दोस्तों giridih वालों के लिए कि giridih वाले ही जो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों नीचे चलते हैं और देखते हैं यहाँ पे और क्या दिया हुआ है। तो दोस्तों यही अपडेट था आप सभी के लिए। अगर आप इस Channel पर नए हैं तो Channel को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। साथ में जो है आप अपने दोस्तों के साथ इस Video को ज़रूर शेयर करें। दोस्तों आप किस ज़िले के रहने वाले हैं ज़रूर कमेंट में कमेंट करें दोस्तों। तो धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।